हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस नए वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं bank of India small cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितनी स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें bank of India small cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी और लमसम के साथ क्या करेंगे। Bank of India small cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया वो तैंतालीस पॉइंट छः चार परसेंट का रिटर्न है। तीन साल की बात करें तो तीन साल में पच्चीस पॉइंट आठ तीन परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो पाँच साल में अड़तीस पॉइंट छः एक परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है तैंतीस पॉइंट तीन आठ परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। क्या मिल सकता है ये चीज़ मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है चौवन रुपया सत्रह पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये four star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक हज़ार रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है पंद्रह सौ सोलह करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक आप स्टॉक पे अपना अकाउंट ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो फिर आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो फिर एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता सत्तर हज़ार दो सौ पाँच रुपया, यानी एक साल में एसआईपी के थ्रू आपको सत्रह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता दो लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ सत्ताईस रुपया, यानी तीन साल में एसआईपी के थ्रू करीब आपको उनचास परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता सात लाख दस हज़ार पाँच सौ सत्रह रुपया, यानी पाँच साल में एसआईपी के थ्रू करीब आपको एक सौ छत्तीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप एक बार में एक लाख रुपए का लमसम करते तो फिर एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ चालीस रुपया होता, तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ उनतीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया पाँच लाख ग्यारह हज़ार छः सौ पचास रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल छियासठ स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है P C B L limited chemical क्षेत्र, Ami Organics limited health care, Vijaya diagnostic centre limited health care, Cholamandalam financial holding limited financial, Kaynes technology India limited capital goods, Castrol India limited energy, Eris life science limited health care, Aditya Birla real estate limited consumer staples, Jyoti CNS automation limited capital goods and Senco gold limited consumer discretionary के क्षेत्र पे है। अगर इसके होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे इक्यानवे पॉइंट पाँच और कैश पे है आठ पॉइंट पाँच परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की अगर बात करें तो कैपिटल गुड्स पे उन्नीस पॉइंट चार, अदर्स पे सत्रह पॉइंट सात, फाइनेंशियल तेरह, हेल्थ केयर ग्यारह पॉइंट नौ, कंज्यूमर स्टेप्स ग्यारह पॉइंट एक, केमिकल दस पॉइंट चार, सर्विस दस पॉइंट एक और ऑटोमोबाइल पे छः पॉइंट तीन परसेंट। यानी कि अगर आप bank of India small cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इनकी एडवांस रेशियो की बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो इकचालीस पॉइंट नौ नौ और पीबी रेशियो पाँच पॉइंट चार नौ। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फर्स्ट टाइम मिनिमम लमसम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप सेकंड टाइम भी लमसम करना चाहें तो सेकंड टाइम आप एक हज़ार से अपना लमसम स्टार्ट कर सकते हैं। एसआईपी की बात करें तो इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आपको एक हज़ार रुपये का करना होगा। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं bank of India small cap fund का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में है तैंतालीस पॉइंट छः, तीन साल में पच्चीस पॉइंट आठ, पाँच साल में अड़तीस पॉइंट छः और एनुअल है तैंतीस पॉइंट चार का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity small cap mutual fund का एक साल में इकचालीस परसेंट, तीन साल में इक्कीस पॉइंट आठ और पाँच साल में तीस पॉइंट आठ का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल, तीन साल या फिर पाँच साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दिया है। तो अगर आप एक स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो bank of India small cap fund आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इनके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर बात करें कितना टारगेट होना चाहिए लमसम और एसआईपी का, तो लमसम का जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए पाँच साल का और एसआईपी का टारगेट होना चाहिए आठ साल का। तो bank of India small cap fund के अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये पाँच आठ का फॉर्मूला याद रखेंगे, पाँच साल लमसम एसआईपी आठ साल। अगर आप इतना टाइम तक कंटिन्यू इस म्यूचुअल फंड के साथ अपना इन्वेस्टमेंट को रखते हैं तो ये म्यूचुअल फंड आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे देगा।
अगर इसके आसपास इसी तरीके का सिमिलर फंड्स की बात करें स्मॉल कैप का, तो इनके आसपास दो सिमिलर फंड्स अच्छा है। एक तो है quant small cap fund direct plan growth, four star rating mutual fund है, एक साल का रिटर्न है इक्यावन पॉइंट सात, तीन साल का अट्ठाईस परसेंट। दूसरा Tata small cap fund direct growth जो कि five star rating mutual fund है, एक साल का रिटर्न है बावन, तीन साल का सत्ताईस पॉइंट नौ और फंड साइज है तिरानवे सौ उन्नीस करोड़ का। इसके अलावा एक और स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड अच्छा है जो कि आप देख सकते हैं, बंधन स्मॉल कैप फंड। तो इसको आप अपने जो भी एप्लीकेशन में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं उसमें जरा सर्च करेंगे बंधन स्मॉल कैप फंड और उनका रिटर्न देखेंगे, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है कुछ दिनों से। इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट पाँच दो परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर दस परसेंट से ज़्यादा निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। और अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको बीस परसेंट टैक्स देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है। इनकी fund house and investment objects की बात करें तो bank of India mutual fund total asset में इंडिया पे नंबर इकतीस पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नौ हज़ार संतानवे करोड़ का। Bank of India small cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया bank of India mutual fund की तरफ से। अजय कंडेवाल अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नौ हज़ार संतानवे करोड़ का और लेटेस्ट में भी है चौवन रुपया सत्रह पैसा। Bank of India small cap fund direct growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक हज़ार रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट का दस परसेंट से ज़्यादा निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty small cap 250 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया bank of India small cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।